Welcome to psychology Dose. क्या आपने कभी ये नोटिस किया है कि जो लोग कम बोलते हैं, वो हमेशा ही successful होते हैं? psychology थ्योरी के बेसिस पे ह्यूमंस को दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। इस बेसिस पे कि वो कैसे अपना साइकोलॉजिकल एनर्जी कंज्यूम करते हैं। पहला टाइप होता है वो जो अपनी एनर्जी गैदर करते हैं सोशलाइज होके या फिर लोगों से मिलके, जिसको हम एक्सट्रोवर्ट कहते हैं। दूसरे टाइप के लोग होते हैं introvert, जो कि अपनी एनर्जी गैदर करते हैं अकेले में अपने आप के साथ टाइम स्पेंड करके। लेकिन अब आप ये सोच रहे होंगे कि एक्सट्रोवर्ट और introvert का success के साथ क्या रिलेशन है। बहुत लोगों को ये लगता है कि जो लोग एक्सट्रोवर्ट है वो ज़्यादा successful होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर successful लोगों की कैरेक्टरिस्टिक एक्सट्रोवर्ट के साथ मैच करती है। स्पेशली अगर आप पब्लिक स्पीकिंग या फिर नेटवर्किंग की बात करो तो एक्सट्रोवर्ट लोग इनमें माहिर होते हैं, क्योंकि वो उन लोगों के लिए ये चीज़ नेचुरल होती है। लेकिन अगर हम दुनिया के सबसे successful लोगों को देखें तो ज़्यादातर ऐसे लोग introvert होते हैं। इलॉन मस्क, जो अभी दुनिया का सबसे अमीर इंसान है, वो एक introvert है। अमेजॉन कंपनी का founder and CEO Jeff Bezos भी एक introvert है। बिल गेट्स के बारे में आपको पता ही होगा। एल्बर्ट आइंस्टाइन, मार्क जुकरबर्ग, ये सारे लोग जो है वो introvert है। तो आइए अब देखते हैं कि क्यों साइलेंट लोग या फिर चुप रहने वाले लोग हमेशा successful होते हैं। तो पहला पॉइंट है, वो हर चीज़ प्लान करते हैं। कम बोलने वाले लोगों को हमेशा थोड़ा ज़्यादा टाइम चाहिए होता है कोई भी इंफॉर्मेशन को अपने दिमाग में प्रोसेस करने के लिए, और इसीलिए वो चुप रहना पसंद करते हैं, क्योंकि वो हर चीज़ को अच्छे से अपने दिमाग में एनालाइज करते हैं और यही क्वालिटीज़ इन लोगों को एक अच्छा प्लानर भी बनाता है। ऐसे लोग अपने दिमाग में ही हर एक सिनेरियो का सेवरल फ्यूचर आउटकम निकालते हैं और अपने बेस्ट आउटकम को प्लानिंग करके एग्जीक्यूट करते हैं। और इन लोगों को ये भी लगता है किसी भी इंसान को तब तक नहीं बोलना चाहिए जब तक ज़रूरत ना पड़े। किसी भी फील्ड में successful होने के लिए प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है और प्लानिंग के लिए अच्छे से सोच पाना और एनालाइज करना ज़रूरी है। लेकिन कोई अगर बात ही करता रहे और उसको सोचने का टाइम ही ना मिले तो वो प्लानिंग भी नहीं कर सकता है। दूसरा पॉइंट है, वो अच्छे लिसनर होता है। Success के लिए कोई शॉर्टकट नहीं होता है और कोई भी इंसान चुटकी में successful नहीं हो सकता है। जेफ बेजोस ने 1992 में अमेजॉन कंपनी को लॉन्च किया था और आज 30 साल बाद वो दुनिया का सबसे successful इंसानों में से एक है। तो successful होने के लिए दूसरे लोगों से एडवाइस लेना और अपने आप को इम्प्रूव करना बहुत ज़रूरी है। और अगर किसी से आपको कुछ सीखना है या फिर किसी से कुछ एडवाइस लेना है तो आपको एक गुड लिसनर बनना ही पड़ेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि जो लोग ज़्यादा बोलते हैं वो लोग गुड लिसनर नहीं होते हैं, लेकिन कम बोलने वाले लोगों में एक एडवांटेज होता है कि वो दूसरे को बोलने का हमेशा मौका देते हैं और इसी वजह से उन लोगों को ज़्यादा फीडबैक मिलता है और उनमें काम करके अपने आप को इम्प्रूव करने का मौका भी। तीसरा पॉइंट है, कम बोलने वाले लोग क्रिएटिव होते हैं। साइलेंट लोग अपने ज़्यादातर समय अपने दिमाग के अंदर बिताते हैं और इसीलिए वो दूसरों से बात करने में इंटरेस्टेड नहीं होता है। जब भी वो अकेले होता है तो कुछ ना कुछ आइडियाज़ के बारे में सोचता रहता है और उन आइडियाज़ को कैसे प्रैक्टिकल लाइफ में इम्प्लीमेंट करे उसके बारे में सोचते हैं। आज की तारीख में क्रिएटिविटी बिजनेस के लिए एक अहम पहलू है, क्योंकि इस फास्ट पेस दुनिया में हर इंसान को वैरायटी चाहिए और हर एक इंसान कुछ ना कुछ नया ढूंढता रहता है। कुछ introvert लोगों का अपने बिजनेस में successful होने का एक रीज़न ये भी है कि वो अपनी क्रिएटिविटी को अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने में यूज़ करते हैं। ये ऐसे लोग होते हैं जो कि बहुत ही इनोवेटिव और बिल्कुल ही नया आइडिया, नए आइडियाज़ आपके सामने लेके आता है और अपनी आइडियाज़ से लोगों को आश्चर्यचकित कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब स्टीव जॉब ने एप्पल लॉन्च किया था, वो बहुत ही क्रिएटिव चीज़ था। या फिर जब इलॉन मस्क ने स्पेस एक्स लॉन्च किया था और मार्स में लोगों को भेजने की बात की थी। तीसरा पॉइंट है कि चुप रहने वाले लोग हमेशा बहुत ही केयरफुली बात करते हैं। अगर आप successful होना चाहते हो लेकिन आपको ये लगता है कि लोग आपको जज करेंगे क्योंकि आप चुप रहते हो, तो आप गलत सोचते हो। क्योंकि एक अच्छा कम्युनिकेटर होने के लिए सिर्फ बोलना ही काफ़ी नहीं होता है, इसके साथ साथ अगले की बातों को अच्छे से सुनना और उसको समझ के रिप्लाई करना ज़रूरी होता है। चुप रहने वाले लोग इस कला को अच्छे से समझते हैं। वो दूसरों से कम बोलते हैं, लेकिन जब भी वो बोलते हैं तो वो अपने शब्दों को अच्छे से और केयरफुली यूज़ करते हैं ताकि वो जो भी बोल रहा हो उसका पॉजिटिव इफेक्ट दूसरों में हो और दूसरा इंसान उनकी बातों को वैल्यू दे। स्पेशली अगर आप कोई बिजनेस डील कर रहे हो तो आपको इस बात में ज़रूर ध्यान देना होता है कि कैसे आप अपने वर्ड्स को यूज़ कर रहे हो, क्योंकि words are more powerful than sword. चौथा पॉइंट ये है कि चुप रहने वाले लोग बहुत ही अच्छे ऑब्जर्वर होते हैं। किसी भी सिचुएशन में जब आप चुप रहते हो और किसी और को बोलने का मौका देते हो, आपको भी एक मौका मिलता है और वो होता है एनवायरनमेंट को ऑब्जर्व करने का। कोई भी बिजनेस में टारगेट मार्केट को ऑब्जर्व करना और कस्टमर के बिहेवियर को जानना बहुत ज़रूरी चीज़ है। चुप रहने वाले लोग इसलिए भी successful होते हैं क्योंकि वो लोग अपने सराउंडिंग को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व कर सकते हैं। वो लोग अपने आसपास के एनवायरनमेंट को ऑब्जर्व करके कौन सा स्टेप नेक्स्ट लेने से उनके बिजनेस को फायदा होगा, वो चीज़ अच्छे से प्रेडिक्ट कर पाते हैं। और यही कला को ऐसे लोग यूज करके अपने बिजनेस स्ट्रेटजीज बनाते हैं और अपने बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं। पांचवा पॉइंट है, introvert लोग हमेशा अपना सर्कल छोटा रखते हैं। introvert हमेशा बहुत केयरफुल होता है अपने फ्रेंड्स या फिर अपने सोशल सर्कल को सिलेक्ट करने में। ऐसे लोगों के पास बहुत सारे दोस्त नहीं होते हैं, लेकिन जितने भी होते हैं वो भरोसेमंद होते हैं और ऐसे लोग क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी पे विश्वास करते हैं। एक introvert और एक एक्सट्रोवर्ट का बिजनेस नेटवर्किंग स्टाइल में भी बहुत फ़र्क होता है, क्योंकि introvert लोगों को पहले से ही पता होता है कि वो किन लोगों के साथ अपना नेटवर्क बनाना चाहता है और किन लोगों के साथ अपने बिजनेस को एसोसिएट करना चाहता है। और इसी तरीके से introvert लोग एक बेनिफिशियल और मीनिंगफुल रिलेशनशिप बनाने में कामयाब होते हैं दूसरे successful लोगों के साथ। पांचवा पॉइंट ये है कि उन लोगों को अपनी प्रायोरिटीज़ का पता रहता है। चुप रहने वाले लोग या फिर introvert लोग हो सकता है ज़्यादा फन लविंग या फिर सोशल एक्टिव सोशली एक्टिव ना हो, लेकिन उन लोगों को ये पता होता है कि किन चीज़ों को अपने लाइफ में प्रायोरिटी देना है और किन चीज़ों को नहीं। ऐसे लोगों को पता होता है कि वो अपने लाइफ में कहाँ स्टैंड करता है और वो लोग अपने वैल्यू और एथिक्स को लेके सीरियस होता है। फॉर एग्जांपल, अगर उसको पता है कि उसको अपने बिजनेस में ध्यान देना है तो कुछ भी हो जाए कोई और इंसान उसको डिस्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। वो अपने काम के लिए फोकस रहता है और अपनी प्रायोरिटीज़ को प्रायोरिटाइज करता है। सिक्स पॉइंट ये है कि चुप रहने वाले लोग इजीली किसी भी इंसान का ट्रस्ट गेन कर सकते। अभी आप सोच रहे होंगे कि चुप रहने का और भरोसेमंद होने का क्या रिलेशन है, लेकिन इसका बहुत गहरा ताल्लुक है। बहुत लोगों को ये लगता है कि चुप रहने वाले लोग ज़्यादा भरोसेमंद होते हैं। इसके अलावा चुप रह के आप लोगों को ये भी शो करते हो कि आपको अपने आप में काबू है और किसी भी सिचुएशन में आप अपने आप को कंट्रोल कर सकते हो। चुप रहने वाले लोगों को ये चीज़ बहुत अच्छे से पता होता है कि कुछ बातों को ना बताना ही सही होता है। सोचो अगर आपके पास कोई कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन हो और आप उसको कैसे भी शेयर नहीं कर सकते, या फिर कोई ऐसा काम आप करते हो जो कि नेशनल सिक्योरिटी के साथ जुड़ा हुआ हो। बहुत सारे ऐसे काम के लिए कम बोलने वाले लोगों को ही लेना लोग प्रेफर करते हैं, क्योंकि उन लोगों में चुप रहने की क्षमता होती है। अगला पॉइंट है सेल्फ अवेयरनेस। और एक कारण है चुप रहने वाले लोग successful होने की, क्योंकि वो लोग सेल्फ अवेयर होते हैं। हर चीज़ में टाइम लगता है और किसी भी इंसान को आगे बढ़ने के लिए पेशेंस की ज़रूरत होती है। सो ऐसे लोग हमेशा अपने आप को इम्प्रूव करने में लगे रहते हैं ताकि अपने स्किल्स को और शार्प करे। सेल्फ अवेयरनेस का मतलब ये होता है कि आपको पता है कि आप में खामियां हैं, लेकिन उन खामियों को आप अपने ऊपर हावी होने नहीं देते हो, लेकिन उन कमियों को आप अपने एक्सक्यूज़ भी नहीं बनाते हो कोई भी काम ना करने का। हालांकि आप अपनी कमियों को मिटाने के लिए सोल्यूशन ढूंढते हो और उनमें हमेशा लगे रहते हो। और आखिरी पॉइंट है सेल्फ कंट्रोल। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया है कि चुप रहने वाले लोगों में अपने आप को कंट्रोल करने की क्षमता होती है। अगर आप सेल्फ अवेयर हो और आप एक चीज़ को ध्यान से कर रहे हो, इसका मतलब ये है कि आप उन चीज़ों में ध्यान नहीं दे रहे हो जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। और ये एक साइन है सेल्फ कंट्रोल का, क्योंकि जैसे आप अपनी बातों को, अपने थॉट्स को अपने अंदर दबा के रख सकते हो, अपने आप को कंट्रोल कर सकते हो, वैसे ही जो आपके लिए इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं है उसको ना करने का आप में क्षमता होती है और आप किसी भी डिस्ट्रैक्शन को अवॉइड करके अपने गोल में फोकस रह सकते हो। इतने सारे पॉइंट डिस्कस करने के बाद अब आपको ये तो पता ही लग गया होगा कि क्यों चुप रहने वाले लोग successful होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ introvert लोग ही इन सब खूबियों का हकदार है। आप भी अपनी लाइफ में ये सारी पॉजिटिव क्वालिटीज़ इंक्लूड कर सकते हो और अपने लाइफ को और बेहतर बना सकते हो अगर आप introvert नहीं भी हो तो। और इसी के साथ आज का ये वीडियो हम फिनिश करते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसा करने से हमें सपोर्ट मिलता है और हम और इनकरेज होते हैं अच्छे वीडियोस आपके सामने लाने के लिए। धन्यवाद।